नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की पल्मोसेफ टैबलेट का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है, पल्मोसेफ टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और पल्मोसेफ टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे की पल्मोसेफ टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडीशन्स में पल्मोसेफ टैबलेट क उपयोग शरीर में bacterial infection होने पर किया जाता है। जैसे तवचा पर कोई घाम या तवचा पर कोई infection होने पर, फेफणों में infection होने पर, निमोनिया होने पर, पेट में infection होने पर, दातों या मसूरों में infection होने पर, जोडों या हड्डियों में infection होने पर, और कान नाक या गले में infection इंफेक्शन होने पर आपका डॉक्टर पल्मोसिफ टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशन्स है जिनमें आपका डॉक्टर पल्मोसिफ टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। पल्मोसिफ टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेट होता है। पल्मोसिफ टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर पल्मोसेफ 500 mg कैपसूल को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन पल्मोसेफ टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको पल्मोसेफ टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। और डॉक्टर की सलाह के बिना पल्मोसेफ टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। आपको पल्मोसेफ टैबलेट को उतने समय तक पूरा लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने पल्मोसेफ टैबलेट को लेने की सलाह दी है। क्योंकि Palmosive Tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है। अब हम discuss करेंगे कि Palmosive Tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Palmosive Tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ परसंट व्यक्तियों में Palmosive Tablet की वजह से कुछ सामानने side effects हो सकते हैं। जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बधजमी, त्वचा पर रैशेस, पेट में दर्ग और दस्थ हो सकते हैं। अब हम discuss करेंगे की Palmosive Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन conditions में Palmosive Tablet को लेना recommended नहीं होता है। Palmosive Tablet viral infection होने पर, जैसे जुखाम या flu होने पर काम नहीं करती है। इसलिए antibiotic दवाओं को तभी लेना चाहिए। जब जरुरत हो, बार-बार या बिना जरुरत के antibiotic दवाओं को लेने से antibiotic resistance हो सकता है। और antibiotic resistance होने पर वो antibiotic दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी। और ऐसी स्थिती में infection को ठीक करने के लिए आपके डॉक्तर को दूसरी antibiotic दवा देनी पर सकती है। अगर किसी व्यक्ति को liver या kidney की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। क्योंकि liver और kidney की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में palmosive tablet की dose घटानी पर सकती है। या इसके किसी भी ingredient से allergy है, तो ऐसे व्यक्तियों को palmosive tablet का सेवन नहीं करना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं palmosive tablet को ले सकती है या नहीं। वैसे palmosive tablet pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। लेकिन प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर पल्मोसेफ टैबलेट को लेने की सलाह तभी देते हैं, जब पल्मोसेफ टैबलेट का देना बहुत ही जरूरी हो, इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को पल्मोसेफ को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्मेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को पल्मोसिफ टैबलेट का सेवन नहीं